दोस्तों, खस्ता हाल Spicejet एयरलाइंस के बारे में आमतौर पर निगेटिव खबरें ही मीडिया में छपती हैं, लेकिन आज अचानक से अच्छी खबर आ गई। IndiGo जो कि इंडियन एविएशन सेक्टर में प्रॉफिटेबल कंपनी है, उसी के पहले प्रमोटर हुआ करते थे Rakesh Gangwal. ऐसा कहा जा रहा है कि अब वो Spicejet में हिस्सेदारी खरीदने वाले हैं। वो Spicejet के शेयर जब खरीदेंगे तब खरीदेंगे, लेकिन आज ही आज में Spicejet के शेयर ने 20% का उछाल दर्ज किया है और पिछले पांच दिनों में इसने 25% का उछाल दर्ज किया है। लेकिन दोस्तों, हम आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे होल्डिंग पैटर्न की तरफ। इस कंपनी में भाई साहब प्लेजिंग का इश्यू है, शेयर्स ऑलरेडी प्लेज हो रखे हैं। तो जब शेयर्स गिरवी रखे जाते हैं तो एक अच्छी बात यह होती है कि शेयर का दाम अचानक से गिरेगा नहीं, क्योंकि अगर गिरेगा तो भैया जी जिनके पास शेयर गिरवी रखे हैं वो भी बेचने आ जाएंगे। तो जो भी कंपनी है वो प्रयास करते हैं कि जिस भाव पर हमने प्लेजिंग मारी है उससे ऊपर दाम रहे। तो ये जो कंपनी का प्रयास रहता है उसमें कंपनी अपनी शेयर प्राइस को काइंड ऑफ मैनेज करती है, उसको गिरने से रोकती है। लेकिन क्या कंपनी का टर्न अराउंड हो जाएगा, उसको समझने के लिए, उसका अंदाजा लगाने के लिए आप देखिए इस कंपनी में म्यूचुअल फंड और विदेशी निवेशकों की हिस्सेदारी लगभग जीरो परसेंट है। तो बड़ा सवाल यह है भैया जी कि इस कंपनी में रिटेल इन्वेस्टर्स को ऐसा क्या दिख रहा है कि जो भैया जी म्यूचुअल फंड्स और फॉरेन इन्वेस्टर्स को नहीं दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, Spicejet से जुड़ा हुआ नेगेटिव घटनाक्रम तो रेगुलरली आता रहता है। कभी हवाई जहाज को लीज नहीं मिलती, कभी हवाई जहाज उड़ते उड़ते परेशान होकर लैंडिंग करने के लिए मजबूर हो जाता है। साथ में भाई साहब ये पूरा जो सेक्टर है वो सेक्टर ही घटिया है। कारण दोस्तों यह है कि टेलीकॉम हुआ अथवा एविएशन हुआ, इसमें भाई साहब प्रॉफिट कमाना बहुत मुश्किल है। तो जो कंपनियां प्रॉफिटेबल हैं वो तो कमाती रहेंगी जैसे तैसे करके थोड़ा बहुत प्रॉफिट, लेकिन अगर कोई कंपनी लॉस मेकिंग है, अगर उसका ईपीएस नेगेटिव में है, तो प्रॉफिटेबल बनने के लिए उसका रास्ता बेहद कठिन है। प्रॉफिटेबिलिटी की राह में रोड़ा यह है कि भैया इनका जो ईंधन है, कच्चा तेल, जेट फ्यूल, वो महंगा हो जाता है। अगर वो महंगा हुआ और ये अपने दाम बढ़ाएंगे तो सरकार चाबुक मार देती है कि दाम नीचे करो। साथ में दाम बढ़ते हैं तो इंडस्ट्री राइवलरी के चलते जो अन्य कॉम्पिटिटर हैं वो दाम कम कर देते हैं, और लोग जो यात्री हैं हवाई, वो हमेशा सस्ते से सस्ते दाम पर हवाई यात्रा करना चाहते हैं। इसलिए प्रीमियम प्राइसिंग का कोई ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं होता है एविएशन इंडस्ट्री में।
इसलिए ये सेक्टर फंडामेंटली वीक है। हाँ, यदि कोई कंपनी अच्छी है पहले से ही, उसमें निवेशित रहने में ज्यादा अकलमंदी है, क्योंकि उसका रास्ता खस्ता हाल कंपनी की तुलना में आसान है। रही बात दोस्तों, फिर भी यदि किसी व्यक्ति को गंगवाल फैमिली की बढ़ती हुई स्टेक के चलते Spicejet को खेलना है तो ऐसे हमारे स्टूडेंट्स ध्यान दें, उन्हें हमने हीरो जीरो स्ट्रेटजी सिखाई हुई है, उसका इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इस तरह की कंपनियों में रिस्क बहुत ज्यादा है। अगर आप ज्यादा कैपिटल दाव पर लगाएंगे तो हो सकता है या तो दाम टूट जाए या आपकी लंबे समय तक पार्किंग हो जाए। इसलिए रास्ता कठिन है, फूंक फूंक कर कदम रखिएगा, ऐसा ना हो कि अच्छी खबर के चलते जो ऑपरेटर वगैरह लोग हैं वो माल ऊपरी दाम पर आपको बेच के पतली गली से निकल लें। और हाँ दोस्तों, Share Market में हमेशा मुनाफा कमाने के लिए आप सीख लीजिए टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं। एक बार आप Atmanirbhar Investor कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद Share Market में आपको घाटा होने का डर समाप्त हो जाएगा, लॉस होने की बात तो छोड़ दीजिए। इसलिए दोस्तों, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा Atmanirbhar Investor कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।